और फ्रेंड्स यह प्लांटेशन ग्राम बर्वा जिला स्यूनी में लगा गया है यह पौदा महोंगनी का पौदा है लगभग थ्री मंथ एबो का यह प्लांट हो चुका है यह प्लांटेशन ग्रोफ़ास्ट और्गनिक डायमंड प्राइबिट लिमिटेड कंपनी संस्ता द से पौदाग दोद कर रहा है कि क्योंकि आप सबी लोग जानते हैं पौदा किसी भी चीज़ काम लगा है तो नौर्मली दो मैना तीन मैना प्लांट के ग्रोफ़ करने में लगी जाता है एक्चली यदि तीन मैने चार मैने बाद या पौदा यह सेट हो गया तो मिनिमाम एक वर्स में 12 से 14 फिट अपनी हाइट बोथ करता है पौदा याने बारा मैने में ही 12 फिट उचा होता है और यहाँ पौदा की कुछ विशेस्ता हैं जैसे यह ब्रांचलेस पौदा होता है इसमें साखाय बिल्कुल नहीं आती है और इस पौदे से हर किसी किसारम भायों को नॉर्मल इतीन प्रकास इंकम प्राप्तों होती है सबसे पहले इंकम होती है फल के माध्यम से क्योंकि इसका फल मार्केर में बहुत कोशली जाता है क्योंकि इसके फल से टोटल मेडिसिन दमवाईया तयार होती है जैसे मदू में हैं, कैंसर है, डेंगू है, मलेरिया है इत्यादी भीमारियों की रोगताम के लिए इसके फरोंस गाल यह तयार किय जाती है और दुसरी इंकंघ होती है इसकी लखणी के माधने से क्योंकि लखणी सागून से भी बेश्ट कौलिटी का होता है सागुन से भी अच्छी सानिंग होती है इसमें और बहुत ही टिकाव पौदा होता है यह यानि इसकी उम्र एदि देखा जाए तो लगभग एदि इसकी लकड़ी या कोई भी फरनिचर्स तयार करते हैं तो लगभग 100-200 साल तक उसे किसी भी प्रकार की समस्यां नहीं होती है अब इससकार इस लकड़ी से जहां जहए कैस्टेट है बंदू की बठ है घरलू फरनीचर्स है वाध्य अंत्रों में इसका उप्योग किया जाता है बड़ी-बड़ी होटल में बड़ए-बड़े से लोज में इसकी फ़रनिचर्स का उप्योग की आ जाता कि इसकी तो पैन करने के आशकताने होती बहुत ही अच्छी सानिंग होती है